भारत सरकार के थिंक टैंक niti ayog की एक रिपोर्ट स्वस्थ राज्य प्रगतिशील भारत के शीर्षक से जारी की गई है। इस रिपोर्ट में प्रस्तुत स्वास्थ्य सूचकांक के स्टेट हेल्थ रैंकिंग में केरल पहले पायदान पर है, वहीं Uttar Pradesh और बिहार इस रैंकिंग में सबसे नीचे हैं। पिछले साल दो हज़ार अठारह की रैंकिंग में भी केरल टॉप पर था। हालांकि पिछले साल के मुकाबले केरल के प्रदर्शन में गिरावट आई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र स्वास्थ्य सुविधाओं के मामले में दूसरे और तीसरे नंबर पर हैं। niti ayog स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ मिलकर वर्ल्ड बैंक की मदद से तेईस अलग अलग पैमानों पर राज्यों का आकलन करता है, जिनके आधार पर स्टेट हेल्थ रैंकिंग जारी की जाती है। इसे स्वास्थ्य योजना परिणाम, नवजात मृत्यु दर, प्रजनन दर, जन्म के समय स्त्री पुरुष अनुपात, संचालन व्यवस्था और सूचना अधिकारियों की नियुक्ति अवधि के साथ प्रमुख इनपुट प्रक्रियाओं, नर्सों के खाली पड़े पद, जन्म पंजीकरण का स्तर में बांटा गया है। इस तरह की पिछली रैंकिंग फरवरी दो हज़ार अठारह में जारी की गई थी। इस रिपोर्ट में पिछली बार के मुकाबले सुधार और कुल मिलाकर बेहतर प्रदर्शन के आधार पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की रैंकिंग तीन श्रेणियों में की गई है। पहली श्रेणी में इक्कीस बड़े राज्य, दूसरी श्रेणी में आठ छोटे राज्यों और तीसरी श्रेणी में केंद्र शासित प्रदेशों को रखा गया है। पूरी रैंकिंग में इक्कीस बड़े राज्यों की लिस्ट में Uttar Pradesh सबसे नीचे इक्कीसवें पायदान पर है। उसके बाद क्रमशः बिहार, ओडिशा, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड हैं। पिछले साल के मुकाबले सुधार के मामले में इक्कीस बड़े राज्यों की सूची में बिहार इक्कीसवें स्थान पर सबसे नीचे रहा है, जबकि Uttar Pradesh बीसवें, उत्तराखंड उन्नीसवें और ओडिशा अठारहवें स्थान पर रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक बड़े राज्यों में हरियाणा, राजस्थान और झारखंड ने पिछली बार की तुलना में अपनी रैंकिंग में सुधार किया है। वहीं छोटे राज्यों में त्रिपुरा पहले पायदान पर रहा, उसके बाद क्रमशः मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड का स्थान रहा है। रिपोर्ट के अनुसार केंद्र शासित प्रदेशों में दादर और नागर हवेली का पहला स्थान है, जबकि चंडीगढ़ की पहले से स्थिति बेहतर हुई है और ये दूसरे स्थान पर है। सूची में लक्षद्वीप सबसे नीचे और दिल्ली पांचवें स्थान पर है। इस रिपोर्ट को जारी किए जाने के मौके पर niti ayog के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने कहा कि ये एक बड़ा प्रयास है जिसका मकसद राज्यों को महत्वपूर्ण संकेतकों के आधार पर स्वास्थ्य सेवाओं के क्षेत्र में सुधार के लिए आपसी प्रतिस्पर्धा के लिए प्रेरित करना है। आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल ने कहा, स्वास्थ्य क्षेत्र में अभी काफी काम करने की जरूरत है। इसमें सुधार के लिए स्थिर प्रशासन, महत्वपूर्ण पदों को भरा जाना और स्वास्थ्य बजट बढ़ाने की जरूरत है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि केंद्र सरकार को अपने सकल घरेलू उत्पाद का दो दशमलव पाँच प्रतिशत स्वास्थ्य पर खर्च करना ही चाहिए, जबकि राज्यों को स्वास्थ्य पर अपना खर्च राज्य जी डी पी के औसत चार दशमलव सात प्रतिशत से बढ़ाकर आठ प्रतिशत कर देना चाहिए। कई संकेतकों पर खराब प्रदर्शन के कारण रिपोर्ट के अनुसार बेस ईयर और रेफरेंस ईयर के बीच Bihar, Uttar Pradesh, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और ओडिशा जैसे राज्यों के स्वास्थ्य की रैंकिंग घटी है।